बोजपुरी एक्ट्रेस अक्षरा सिंग अब राजनिती में भी अपना कदम रखने जा रही हैं अक्षरा सिंग ने फिल्मों में अपने करियर की सुरुवात रवी किशन के साथ 2010 में एक्षन ड्रामा फिल्म सत्न मेव जैते से की थी इसके बाद उन्होंने प्रान जाए पर वचन न जाए सत्या तबादला मातुझे सलाम जैसी कई फिल्मों में काम किया है अक्षरा ने कई सूपर हिट गाने भी गाए हैं वो इंडस्ट्री के एक लौती ऐसी एक्ट्रेस हैं जिनोंने सोलो हिट्स दिये हैं अपनी मधूर अवाज और एक्टिंग से दिल जीतने वाली अक्षरा सेंग अप फिल्म के बाद राजनिती में अपनी किस्मत अजमाने उतरी हैं पिडिया से बातचित करते हुए अक्षरा ने कंफर्म किया कि उन्होंने प्रिशान किसोर की पार्टी जन सुराज का हाथ थाम लिया है इस ख़वर से भोस्पूरी इंडस्ट्री में तहल का मच गया है और लोगों के दिमाग में कई तरीके के सवाल उठ रहे हैं बोस्पूरी फिल्मों की एक्टर और सिंगर सोमवार को प्रशान किसोर की जन सुराज अभियान से जुड़ गई है उन्होंने बताया कि वे अभी किसी पार्टी से नहीं बलकि अभियान से जुड़ रही है इसके बाद अक्षरा के 2024 में चुनाओ लड़ने की चर्चा भी सामने आ रही है अक्षरा सिंग ने बताया मैंने जन सुराज इसलिए चुना क्योंकि यह कोई राजनितिक दल नहीं उन्होंने यह अभी कहा कि अगर जनता का प्यार रहेगा तो मैं अवश्य चुनाओ लड़ूंगी अपना अशिर्वाद दे अपना प्यार दे ताकि मैं इन चीजों में और अग्रतर होकर क्योंकि जन्ग सुराज कोई पार्टी नहीं है एक अभियान है जर्ख कोई शीच नहीं है नथिंग इस बैर मैं आपको कह रही हूँ कि अभी चलाल मैंने पहल की है अगर मेरे किस्पत में रहा अगर वक्त ने साथ दिया तर्शकों का प्यार रहा जन्ता का प्यार रहा तो शायद हो सकता है पर मैं उस बारे में कैसे अभी कमिट कर दू जम्मे आए बता दे कि भोसपुरी फिल्मों के सूपर स्टार पवन सिंग वीजेपी से आरा से चुनाओ लड़ना चाहते हैं इसके बाद कहा जा रहा है कि जन सुराज में सामिल होने के बाद अक्षरा सिंग भी राजबुत बहुल आरा से चुनाओ लड़ सकती है रेकिन अक्षरा सिंग ने इसे अफवा बताया है अक्षरा सिंग भोसपुरी फिल्मों की फेमस एक्ट्रेस हैं इसके साथ ही वह अच्छी सिंगर भी है अक्षरा के पिता विपिन इंद्रजीत सिंग भी भोसपुरी फिल्मों में काम करते थे